दोस्तों, आज मैं जिस सीरीज के बारे में बताने वाला हूं वो सीरीज के बारे में अगर आपने नहीं सुना है तो आप एक अच्छा खासा कंटेंट मिस कर रहे हो। मैं बात कर रहा हूं दिल्ली क्राइम सीरीज के बारे में, जिसके पहले सीजन ने सबके होश उड़ा के रख दिए थे, उसका दूसरा सीजन आ चुका है। डीसीपी वर्तिका चतुर्वेदी अपनी टीम के साथ वापस आ चुकी है एक और केस के साथ। इस सीजन की सबसे अच्छी बात यह है कि इनकी पुरानी कास्ट के साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई है, जो आमतौर पे हमें देखने को नहीं मिलता। सीरीज की शुरुआत होती है मल्टीपल मर्डर्स से, जहां बूढ़े लोगों को शिकार बनाया गया है और उनको बेरहमी से मार दिया गया है और घर से सब कुछ लूट लिया होता है। अब उनको मारने के लिए गन्स का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि हथौड़ा और छुरी का इस्तेमाल किया गया है। तो आप समझ सकते हो कि कितनी भयानक तरीके से उनको मारा गया होगा। घर के सीसीटीवी से पता चलता है कि ये kachcha baniyan gang का काम है, जो कि 90 के दशक में इस तरह के काम करते थे। अब ये क्लियर करना जरूरी नहीं है कि इसको kachcha baniyan gang क्यों कहते हैं, क्योंकि kachcha baniyan पहनकर ये लोग खून करते हैं। इस सीरीज में आप देखेंगे कि कैसे दिल्ली पुलिस रात दिन एक करके केस को सोल्व करने में लगी हुई है और इसके काम से इनकी निजी जिंदगी में कितना असर होता है। एक्टर्स की परफॉर्मेंस की बात की जाए तो shefali Shah एक मंजी हुई अदाकारा है। डीसीपी वर्तिका चतुर्वेदी का किरदार उन्होंने बखूबी निभाया है। दूसरी ओर Rasika dugal यानी कि नीति सिंह का किरदार भी निखर कर आता है, जहां पहले सीजन में एक इंटर्न बनकर दुनिया को समझने की कोशिश कर रही थी, वहीं इस सीजन में वो वर्तिका चतुर्वेदी का राइट हैंड बनी हुई है। राजेश तैलांग जो सीरीज में भूपेंद्र की भूमिका में दिखाई दे रहे हैं, उसने भी अपने किरदार को बखूबी निभाया है। एक समय ऐसा भी आता है जहां डीसीपी वर्तिका को गलत डिसीजन लेने पर मजबूर किया जाता है। केस के बढ़ते प्रेशर की वजह से ऊपर वाले लोग चाहते हैं कि कैसे भी करके इस केस को खत्म किया जाए, चाहे उसके लिए बेगुनाह को भी क्यों ना बलि दे दी जाए। और ये आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि डीसीपी वर्तिका ने क्या किया होगा। सीरीज की दिक्कत इनका छोटा होना हो सकता है, क्योंकि सीरीज में मात्र पाँच एपिसोड है, 40 मिनट्स ईच। पाँच में से पहले तीन एपिसोड में क्राइम कैसे हुआ और किसने किया ये दिखाया जाता है। बाकी के दो एपिसोड में क्रिमिनल्स को ढूंढना और सीरीज खत्म। दोस्तों, delhi crime के दोनों ही सीजन आप netflix पर जाकर देख सकते हैं और अगर आपने ये सीरीज देख ली है तो कमेंट करके अपना रिव्यू ज़रूर बताएं और इसी तरह के web series के रिव्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।